हेलो श्टुडेंट, वेलकम टू RCI Chemistry Online Classes तो श्टुडेंट लास्ट टाम हम बात कर रहे थे Chemical Kinetics और Chemical Kinetics में हम दो टोपिक के बारे में पढ़ चुके हैं अब तीसरा टोपिक जो हमारा होगा वो होगा relation in between reaction rate एंड इस्टाइक्यों matter तो देखना श्टुडेंट आपको एक reaction दी गई है अब सबसे पहले यह पता होना चाहिए कि सर इस्टाइक्यों matter होता है क्या है हमारे पास में इस reaction में आपके पास में देखो यह जो इस्टाइक्यों matter है इसको हम molar coefficient भी बोल सकते हैं क्या बोल सकते हैं श्टुडेंट मोलर है कोफी सेंट अब उधर देखना इस्टाइक्यों matter का मतलब होगा यह जो आपके पास में यह reactant है दोनों के दोनों यह भी रियक्टेंट है यह जो रियक्टेंट आगे जिस नंबर से multiply हो रहा है उसे बोलेंगे इस्टाइक्यों matter क्या बोलेंगे student उसको इस्टाइक्यों matter ठीक है जैसे कि हम बात करते हैं आप एक example लेंगे उससे पहले देखते हैं कि relation in between reaction rate and stoichiometry की reaction की जो rate और stoichiometry उन दोनों में relation होता क्या है तो हम यह बोल सकते हैं कि sir if a reaction यह पर बोलें if any reaction और reactant and product rate is equal to divide in stoichiometry coefficient यह molar coefficient क्या बोला मैंने if any reaction all reactant and product यह आपके पास में क्या हो जाएगा reactant और यह क्या हो जाएगा पास में product rate is equal to divide in molar coefficient यह पिर बोल सकते हैं stoichiometry coefficient तो इदर देखना इस्टुडेंट इसका मतलब हुआ क्या आपके पास में यहां पर लिख रहे हैं if any reaction all reactant and product rate is equal to divide in stoichiometry metric coefficient यह पिर इसको बोल सकते हैं molar coefficient इदर देखना आपके पास में सबसे पहले जो rate जो होती है reaction के जो rate जो होती है वो होती क्या है पहले उसको लिखते हैं तो reaction के जो rate होती है the change in concentration of reactant and product in a unit time तो इदर देखो आर जो होगा वो क्या होगा हमारे पास में plus minus del c upon del t अब यहां से हम क्या करेंगे इसमें relation निकालना है तो यहां पर देखो यह जो reaction है इस reaction में हमारे पास में reactant कितने है student दो a वे b और आपके पास में product कितने है 2 है c और d अब हमें क्या करना होगा इस reaction में यह जो reactant है और product है इनकी rate में relation निकालना है इधर देखना तो आपके पास में जब भी आप reactant की rate लिखोगे अगर मानलो आर आवरेज की बात करता हूं इसके बात कर रहा हूं आर आवरेज ओफ reactant या product तो आर आवरेज के अगर बात करूंगा तो यहाँ पर देखना आप कैसे लिखोगे सबसे पहले minus का sign क्योंकि reactant की जो rate होती है जो reactant की जो concentration होती है वो time passing के साथ क्या होती है decrease होती है तो minus क्या लिखोगे del a upon del t minus del b upon del t minus plus del c upon del t plus del d upon del t student यह तो आप समझ गए होगे कि हम यहाँ पर जो negative sign use में ले रहे हैं और positive sign यूज में ले रहे हैं negative sign जब भी आप use में लोगे तो आपकी पास में rate of reaction जो होगी वो किसके होगी reactant की और अगर आप positive sign यूज में लेते हैं तो rate of reaction किसके होगी product की अगर हम क्या करे इनकी सभी की rate को इनके molar coefficient N1, N2, N3, N4 से divide कर दे तो इन सभी की rate आपस में क्या हो जाएगी equal हो जाएगी तो चलो divide करते हैं हमने divide कर दिया 1 upon N1 1 upon N2 1 upon N3 1 upon N4 तो ये इनके बीच में क्या हो जाएगा relation हो जाएगा ये तो हो गया R average का अगर अब बात करें R instant की बात करें तो R instant का जो formula होगा वो क्या होगा R instant minus 1 upon N1 DC ये जो C है यहाँ पर आजाएगा A, DA upon DT equal minus 1 upon N2 DB upon DT plus 1 upon N3 DC upon DT equal plus 1 upon N4 DD upon DT ये relation आजाएगा R instant तो हमने क्या देखा कि आपके पास यहाँ पर rate निकालनी है आपने rate निकाली R average और फिर किसके बारे में बात की R instant के बारे में अगर इन सभी reactant old reactant and product की rate को equal करना है तो इनके molar को पिसेंट से अगर इनको divide कर दे तो इन सभी की rate आपस में क्या हो जाएगी equal हो जाएगी जैसे कि example की बात करते है यहाँ पर एक example दिया वा आपनों को एक reaction है 2H I convert हो रही है H2 plus में I2 तो इस डेंट यहाँ पर यह क्या हो जाएगा आपस में reactant और यह दोनों क्या हो जाएगे product अब हमें करना क्या है अगर इसके according बात करें तो इनकी rate वे stichometry में इनकी जो rate है आपके पास में इनमें अगर relation निकालने तो क्या हो जाएगा 1 upon देखो यह हो जाएगा N1 इसके आगे अगर एक से multiply कर दो कितने से एक से तो कितना हो जाएगा 1 upon N1 लिखेंगे del HI upon del T यह minus का हो जाएगा अगर हम R average की बात करेंगे तो equal minus 1 upon plus जोरी product कियाएगी del H2 upon del T plus 1 upon I2 upon del T यहाँ पर N1 कितना दियागा student आपको 2 यहाँ पर N1 कितना दियागा 2 N2 कितना दियागा 1 और यहाँ पर N3 कितना दियागा 1 बस सवाल सोल 1 upon 2 del HI upon del T equal plus 1 upon 1 del H2 del T plus 1 upon 1 del I2 upon del T तो student यहाँ पर इस टाइब के थोड़े से सवाल आपके पास में आएंगे numerical questions जो आएंगे उनको हम soul करने की कोशिस करते हैं यहाँ पर एक numerical दिया हुआ है उसको अगर हम soul करें तो देखते है numerical आपको बोला गया एक reaction दी गही है 2 2A से convert हो रही है B में if rate of reaction यहाँ पर आप बोला गया है कि यहाँ पर एक reaction आपको दी गई है 2A से किसमे ब closer हो रही है B में closer हो रही है और यहाँ पर आप से बोल दिया जाए कि आपको जो rate दी है वो reactant की दे दे अपर किस की बोल दे product की बोल दे, अगर reactant की देगा तो product की निकलवा लेगा, अगर product की देगा, तो किसकी निकलवा लेगा? reactant की निकलवा लेगा, तो हम कौन सा यहां पर apply करेंगे, हम apply करेंगे यह वाला, यहां तो r average यह फिर क्यों बोलेंगे, r instant student मालो, यहां पर हम r average calculate कर रहे हैं और आपको यहाँ पर r product की दी गई है वो दी गई होगी 3.05 into 10 की पावर minus 3 mole liter inverse second inverse यह data आपको given है और आपको calculate क्या करना है r reactant तो ठीक है student तो calculate करते हैं अब पहले तो सबसे पहले relation in between reaction rate and stachymetry लिखना है तो सबसे पहले लिखो r average क्या हो जाएगा minus 1 upon n1 del a upon del t equal हो जाएगा plus 1 upon n2 del b upon del t n1 कितना है यहाँ पर molar को उप्षेंट 2 दिया हुआ है यहाँ पर कितना दिया हुआ है 1 दिया हुआ है तो लिख दो यहाँ पर है minus 1 upon 2 del a upon del t plus 1 upon 1 और del b upon del t आपको देखो rate of product कितना दिया है 3.05 into 10 कि पावर minus 3 mole liter inverse second inverse यह data आपको यहाँ पर put करना है 3.05 into 10 कि पावर minus में 3 आपको निकालना क्या है student यहाँ पर है rate of reactant यह जो आपको दिया गया है 1 बटा 2 minus del a upon del t इसको बोलते है rate of reactant क्या बोलते है rate of reactant यह आपको calculate करना है और आपके पास में है क्या 3 into 10 कि पावर minus 3 mole liter inverse second inverse तो student इस 2 को इधर multiply कर देंगी तो हमारे पास में क्या जाएगा इस को इस से multiply करेंगे 6 आजाएंगे student answer क्याएगा 6 into 10 कि पावर minus 3 mole liter inverse second inverse यह आपके पास में क्या जाएगा minus del a upon del t मतलब भी reactant के formation की rate आजाएगी क्या जाएगी reactant के formation की rate आजाएगी आपके पास में कि reactant हमारे पास में कितना होगा ठीक है तो यह reactant के reduce होने की rate आजाएगी sorry student यह reactant के क्या जाएगी reduce होने की rate आजाएगी और आपके हापर क्या दिया था product की formation की rate दे गई है तो यहां से जो numerical बनता है वो यह बनेगा कि आपको यहां पर reactant की reduce होने की rate देगा तो आपसे बोलेगा product की formation की rate calculate करो या फिर बोलेगा कि product की formation की rate दी गई है तो आपके reactant की reduce होने की rate calculate करवा लेगा ठीक है student, कल हम अगले वीडियो में इस chapter के अभी तक के जो भी numerical बनते हैं, उन numerical के questions करेंगे, उनकी practice करेंगे, ठीक है student, thank you class.